फ्रेंड्स, आज के इस video में हम बात करेंगे जो जे UP police jail warder का प्रीवियस पेपर था उसके पीडीएफ के बारे में। तो पहला पेपर कैसा आया था, तो उसके से संबंधित जीके और आपकी रीजनिंग, आपका मैथ से संबंधित क्वेश्चन किस टाइप के थे, उस बारे में हम बात करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं ज़्यादा टाइम आपका नहीं लूँगा, video शुरू से अंत तक देखें ताकि आपको सही नॉलेज मिल सके और अच्छा लगे तो प्लीज़ शेयर जरूर करना और सब्सक्राइब भी कर लेना। क्वेश्चन ज़्यादा थे तो इसलिए मैं इस video को दो पार्ट में बनाऊंगा। ये पहला पार्ट होगा 80 क्वेश्चन का, 160 क्वेश्चन पहले पेपर में थे तो ये 80 क्वेश्चन का होगा। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, वायुमंडल में ऑक्सीजन कितने परसेंट है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका 21। ठीक है दोस्तों, ये आपका 21 आपका सही आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो होगा, आर्यभट्ट एक प्रसिद्ध क्या थे? चार ऑप्शन आपके सामने रखे गए हैं, तो दूसरे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सी, एक खगोलवेत्ता। मैं आपको एक एक क्वेश्चन करके, एक एक ऑप्शन करके नहीं बताऊंगा, आपका टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करूंगा, डायरेक्टली आपको क्वेश्चन बताऊंगा और उसका आंसर बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 3, नीचे लिखे मुहावरों का सही चयन कीजिए। आखिर एक दिन अत्याचार का भी अंत होता है और अत्याचारी अपने दुष्कर्मों के लिए स्वयं, तो इसका एक सही मुहावरा क्या हो जाएगा? सिर धुनना। ठीक है दोस्तों, उसके बाद क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार हो जाएगा, भारत का कौन सा प्रदेश रबर के लिए सबसे अधिक उत्पादन करता है? तो वो कौन सा प्रदेश है जो रबर का सबसे अधिक उत्पादन करता है? और वो है आपका केरल। केरल में सबसे अधिक रबर का उत्पादन होता है। <clears throat> पाँच नंबर क्वेश्चन में, उत्तर प्रदेश की दूसरी राज्य भाषा कौन सी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, उर्दू। ब्रिटेन की मुद्रा का क्या नाम है? छठे नंबर का क्वेश्चन है, ब्रिटेन की मुद्रा का क्या नाम है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पाउंड। ब्रिटेन में की जो मुद्रा का नाम है वो है पाउंड। क्वेश्चन नंबर सात में क्या होगा, निम्न में से कौन सा राज्य प्रदेश का सीमावर्ती राज्य है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान जो है हमारे उत्तर प्रदेश की सीमा से मिलता है। क्वेश्चन नंबर आठ, रुपए की तुलना किस विदेशी मुद्रा का अधिकतम है? रुपए की तुलना में किस विदेशी मुद्रा का मूल्य है वो अधिकतम है? तो उसका सही आंसर हो जाएगा ब्रिटिश पाउंड। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नौ, भारत में कितने वर्ष के अंतराल के बाद जनगणना की जाती है? क्वेश्चन नंबर नौ का सही आंसर हो जाएगा दस वर्ष के बाद। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दस, नीचे दिए गए काले अक्षर का अनेकार्थी शब्द ढूंढिए। सुसज्जित कक्ष, तो सुसज्जित कक्ष का अनेकार्थी शब्द हो जाएगा बैठक। ठीक है दोस्तों, ग्यारह में आपका हो जाएगा, भारत के प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु क्या होती है? क्वेश्चन नंबर ग्यारह में भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु क्या होती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बी, पच्चीस वर्ष आपकी न्यूनतम आयु होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर बारह, बहुत चर्चित पुस्तक सैनेटिक वर्सेज के लेखक कौन से हैं? क्वेश्चन नंबर बारह का सही आंसर हो जाएगा सलमान रुश्दी।
उसके बाद पानीपत की तृतीय युद्ध के बीच किसके लड़ा गया? तेरहवां क्वेश्चन होगा पानीपत का तृतीय युद्ध किन के बीच लड़ा गया? तो तेरहवें क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आपका आदम शाह अब्दाली और मराठों के मध्य लड़ा गया। डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। उसके बाद आपका क्वेश्चन आता है चौदहवां नंबर का, रेफ्रिजरेटर में कौन सी गैस का द्रव प्रयोग किया जाता है? तो उसमें चौदह का हो जाएगा ए, अमोनिया का प्रयोग किया जाता है। पाँच पंद्रह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा नागार्जुन सागर परियोजना किस नदी पर बनी हुई है? पंद्रह का सही आंसर हो जाएगा सी, कृष्ण नदी पर बनी हुई है। सोलह नंबर क्वेश्चन में आपका हो जाएगा किस अभिनेत्री को सोलहवें वार्षिक स्टार स्क्रीनिंग पुरुष में विद्या बालन को किस फिल्म के लिए सम्मान पुरस्कार मिला था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा भूल भुलैया। उसके बाद विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? इस सत्रहवें आंसर का क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सी। ठीक है दोस्तों, बेरी बेरी रोग जो है विटामिन बी की कमी से होता है। अब आ गया आपका क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, कौन सा रक्त हर वर्ग के मनुष्य को दिया जा सकता है? कौन से वक्त रक्त का वर्ग हर मनुष्य को दिया जा सकता है? अट्ठारहवें का आंसर हो जाएगा बी, जिसका ओ होगा उसको सभी को दिया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस और बीस, यदि पृथ्वी का अक्ष झुका हुआ नहीं होता तो सूर्य की किरणें लंबवत किस पर पड़ती? उन्नीसवें आंसर हो जाएगा डी, भूमध्य रेखा पर लंबवत पड़ती। क्वेश्चन नंबर बीस, निम्न में से कौन सा ग्रह नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह नहीं है? क्वेश्चन नंबर बीस का हो जाएगा बी, सूर्य कोई ग्रह नहीं है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करते हैं तो श्वेतांबर और दिगंबर किस जैन धर्म के दोनों के दोनों मत हैं? इक्कीसवें क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा जैन मत। ठीक है दोस्तों, बाईस, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय नेपोलियन माना जाता है? निम्न में से कौन सा भारतीय नेपोलियन माना जाता है? तो समुद्रगुप्त जो है भारतीय नेपोलियन माना जाता है। पचास रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? वो सभी जानते हैं कि गवर्नर बैंक के होते हैं। तो तेईस का आंसर ए हो जाएगा। माइक्रोसॉफ्ट किंग किसको कहा जाता है? तो चौबीसवें का भी ए हो जाएगा, बिल गेट्स को कहा जाता है। निम्न में से कौन सी वायुमंडल के ओजोन स्तर को अपघटित करती है? तो पच्चीस का सही आंसर हो जाएगा ए, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, गैस एजेंसियों द्वारा सिलेंडरों में भरकर दी जाने वाली कुकिंग गैस है। तो चार ऑप्शन है, तो इसका बी सही हो जाएगा, एक गैस होती है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस में आता है आपका, दिए गए काले अक्षर का पर्यायवाची शब्दों को छांटिए। राष्ट्रीय झंडे का हम सभी अभिवादन करते हैं, तो इसमें झंडे का हमें पर्यायवाची बताना है। ठीक है दोस्तों, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, हम झंडे को ध्वज भी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, अब आता है आपका क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक कौन है? अट्ठाईसवें अंश का सही आंसर हो जाएगा आपका B, Jawaharlal Nehru. Discovery of लेखक के, सॉरी, डिस्कवरी ऑफ इंडिया के लेखक है जवाहरलाल नेहरू। अब आता है आपका राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति जी करते हैं। तीस, जय जवान जय किसान किसका नारा था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका लाल बहादुर शास्त्री।
नेक्स्ट क्वेश्चन इकतीसवें क्वेश्चन में होंगे, नीचे दिए गए वाक्य में रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त शब्द को चुनिए। स्वतंत्रता संग्राम में गांधी जी ने कई बार, तो आगे जो खाली स्थान दिया हुआ है इसमें आपको भरना है, चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो इकतीस का सही आंसर हो जाएगा आपका सी, आमरण अनशन किए। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, लाल रक्त कणिका आरबीसी शरीर में कौन सा अंग बनता है? लाल रक्त कण आरबीसी शरीर के किस अंग में बनता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, अस्थि मज्जा। Question number thirty three, Punjab Kings eleven team IPL three का नया कप्तान निम्न में से किसको नियुक्त किया गया था? तो तैंतीस का सही आंसर हो जाएगा आपका B, Kumar Sangakkara. Question number thirty four, Dronacharya पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सी, खेल पुरस्कार प्रशिक्षण में, सॉरी खेल प्रशिक्षण में, जो खेल प्लेयरों को प्रशिक्षण देते हैं उनको द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है। दिए गए काले अक्षर का शब्द का विपरीत चुनिए। अनुकूल का विपरीतार्थक शब्द क्या हो जाएगा? अनुकूल का विपरीतार्थक शब्द हो जाएगा प्रतिकूल। तो पैंतीस का ए आपका सही हो जाएगा। छत्तीस, साइना नेहवाल का नाम किस खेल से जुड़ा हुआ है? तो सभी जानते हैं बैडमिंटन। छत्तीस का सी आंसर हो जाएगा। जब कोई राष्ट्रपति शासन के अंतर्गत होता है तो उस राज्य का बजट कौन पारित करता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आप इसे नोट जरूर कर लेना। तो थर्टी सेवन का सही आंसर हो जाएगा सी, संसद। थर्टी एट का निम्नलिखित में से कौन सा स्थान पर कुंभ मेला नहीं लगता है? ये क्वेश्चन भी मोस्ट इंपोर्टेंट है, कई बार फॉर्म एग्जाम में आ चुका है। थर्टी एट का सही आंसर आपका हो जाएगा डी, वाराणसी में कुंभ मेला नहीं लगता है। उज्जैन, इलाहाबाद, हरिद्वार, नासिक इनमें ही लगता है, केवल वाराणसी में नहीं लगता है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद कथकली निम्न में से, कथकली निम्न में से किसका शास्त्रीय नृत्य है? उनतालीस का सही आंसर हो जाएगा केरल। केरल में जो है कथकली होता है और आंध्र प्रदेश में कुचिपुड़ी, और गरबा होता है आपका पंजाब में। ठीक है दोस्तों, नौटंकी होती है उत्तर प्रदेश में। चवालीस चालीस क्वेश्चन नंबर आएगा, हमारे शरीर में पित्तरस कहाँ पैदा होता है? तो चालीस का सही आंसर हो जाएगा यकृत, यकृत में पैदा होता है। अब देखिए दोस्तों, अब इसका भाग दो आंकिक मानसिक सामर्थ्य परीक्षण का आ चुका है फोर्टी वन से, यानी कि मैथ और रीजनिंग में। अब हम देखेंगे इकतालीस नंबर क्वेश्चन। एक दुकानदार को किसी वस्तु के अंकित मूल्य पर बीस परसेंट की छूट देता है और फिर उसे बीस परसेंट का लाभ होता है। यदि दुकानदार छूट न दे तो उसे कितने परसेंट का लाभ हो जाएगा? आपको इस क्वेश्चन को नोट कर लेना है, ऐसे ही ऐसे क्वेश्चन आते हैं और आपको सोल्व करना है। फिलहाल इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ, इसका आंसर सी पचास परसेंट। ठीक है दोस्तों, आपको निकाल कर देख लेना है। कोई गलती होती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में जरूर बताएं। आपको किसी भी चीज़ की कोई प्रॉब्लम होती है मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, मैं उसे सोल्व करने की कोशिश पूरी पूरी करूँगा। अब आता है फोर्टी टू क्वेश्चन। इसमें लिखा है क्वेश्चन मार्क के स्थान पर उपयुक्त में से किस विकल्प का आप चयन करेंगे। ये आपको तीन यहाँ पर दिए गए हैं, M N O P Q R S T U V ये आपको दिया है, तो चौथे नंबर में क्या आएगा आपको इसका आंसर बताना है। रीजनिंग का क्वेश्चन है, तो 42 का सही आंसर हो जाएगा B C D E F A. ठीक है दोस्तों, उसके बाद 43, ए बी के पिता है, सी डी के पुत्र है, निम्न में से कौन सा कथन निष्कर्ष निकाला जा सकता है? सी ए का पुत्र है। तो इन चार ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन सही होगा, वो आपको इसमें बताना है। तो 43 का आंसर हो जाएगा आपका बी, कि बी डी की बहन है, तब ये क्वेश्चन सही हो सकता है। उसके बाद 44, राम ने बारह हज़ार रुपये लगाकर एक व्यापार आरंभ किया, छः महीने बाद रहीम ने पंद्रह हज़ार रुपये लगाकर आरंभ किया। ये साझे का क्वेश्चन है, आपको इसे अच्छे से पढ़ना है। मैं इसका आंसर बताता हूँ। यदि वर्ष के अंत में राम को चौंसठ सौ रुपये का लाभ हुआ तो रहीम को कितना लाभ हुआ था? 44 का सही आंसर हो जाएगा ए, चार हज़ार का। ठीक है दोस्तों, एक दुकानदार एक वस्तु उसके क्रय मूल्य का तीन बटा चार भाग अंकित करता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसे आपको नोट कर लेना है। यदि वह अंकित मूल्य पर चालीस परसेंट लाभ लेकर उस वस्तु को बेचे तो कितने प्रतिशत लाभ या हानि होगी? 45 का सही आंसर हो जाएगा सी, पाँच परसेंट लाभ। ठीक है दोस्तों, लाभ होगा। अब आता है आपका forty six question, point five point five, उसके बाद भाग का निशान आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर डिवाइड का, और पॉइंट वन टू फाइव किस चीज़ के इक्वल होगा? तो 46 का सही आंसर आपका हो जाएगा चार के। ठीक है दोस्तों, उसके बाद <clears throat> 47, सुषमा राशि से धनी है जबकि आनंद प्रिया से अमीर है, अरुण रश्मि जितना अमीर है, शोभा सुषमा से अमीर है। उपयुक्त के आधार पर कौन सा कथन सबसे सही है? इन चार कथनों में से आपको एक बताना है। तो 47 का सही आंसर हो जाएगा आपका सी, अरुण सुषमा से गरीब है। उसके बाद आपका आता है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 48, कपिल और अवतार ने किसी व्यापार में क्रम से तेरह सौ रुपये, चौदह सौ रुपये लगाए, वर्ष के अंत में छः सौ पिछहत्तर रुपये का लाभ हुआ, तो कपिल को कितना मिला? तो 48 का सही आंसर हो जाएगा आपका बी, तीन सौ पच्चीस रुपये। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन 49, यानी कि उनचासवां, तेईस गुणा आपका छोटा कोष्ठ चौंसठ माइनस चौबीस, उसके बाद आपका डिवाइड और सौ का मान कितना होगा। चूँकि हम सभी जानते हैं सबसे पहले हम छोटा कोष्ठ खोलेंगे, फिर हम जो डिवाइडेशन का है उसको सोल्व करेंगे, फिर जो गुणा है हम उसको सोल्व करेंगे। इसको करने के बाद 94 का आपका सी आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पचास, फिफ्टी, एक वृत्त का व्यास उनचास मीटर है, उसकी परिधि कितनी होनी चाहिए? ठीक है दोस्तों, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं मेंसुरेशन से। पचासवें क्वेश्चन का सही आंसर मैं आपको बताऊं क्या हो जाएगा, बी, एक सौ चौवन मीटर। ठीक है दोस्तों, वृत्त का व्यास आपका होता है टू पाई, वृत्त की परिधि होती है टू पाई are और उसका क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर और वृत्त का व्यास होता है टू are. ठीक है दोस्तों, सोल्व कर सकते हो। अब आता है फिफ्टी वन, किसी घड़ी के घंटे की सुई मिनट में कितने डिग्री घूमती है? तो इक्यावन का सही आंसर हो जाएगा आपका सी, एक बटा दो डिग्री। उसके बाद फिफ्टी टू, साधारण ब्याज की किस दर पर नौ सौ पच्चीस रुपये का पाँच वर्ष में मिश्र धन ग्यारह सौ दस रुपये हो जाएगा। तो 52 का सही आंसर हो जाएगा आपका बी, चार परसेंट पर। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आता है आपका 53। 53 क्वेश्चन का आंसर वैसे तो एक अनुपात चालीस होगा, लेकिन ऑप्शन में से किसी में नहीं दिया गया है तो पहले ये कैंसिल कर दिया गया था। ठीक है दोस्तों, वैसे इसका आंसर जो होगा एक अनुपात चालीस होगा। क्वेश्चन नंबर आता है आपका 54, किस धन का किस धन का 10 परसेंट प्रति वर्ष वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष का मिश्र धन तेरह सौ इकतीस रुपये हो जाएगा। तो चौवन का सही आंसर हो जाएगा आपका सी, एक हज़ार रुपये का। उसके बाद 55, बत्तीस सौ रुपये का दस परसेंट प्रतिवर्ष चक्रवृद्धि ब्याज की दर से कितने समय में चक्रवृद्धि ब्याज छः सौ बहत्तर रुपये हो जाएगा। तो पचपन का सही आंसर हो जाएगा आपका सी, दो वर्ष में। छप्पन क्वेश्चन, नीचे दिए गए शब्दों में से तीन शब्द एक दूसरे की विशेष समानता रखते हैं, एक समूह बनाते हैं, कौन सा शब्द है जो उससे संबंधित नहीं है। रीजनिंग का क्वेश्चन है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं। तो 56 का सही आंसर हो जाएगा डी, बैंगन, क्योंकि गाजर, मूली, आलू सभी जमीन के अंदर होते हैं, लेकिन आलू जो होता है वो अलग है, क्योंकि होता आलू भी ज़मीन के अंदर है, लेकिन आलू जो है वो सॉरी बैंगन जो है इनसे भिन्न होता है, बैंगन ज़मीन के ऊपर होता है, बाकी सब ज़मीन के नीचे होते हैं। उसके बाद फिफ्टी सेवन, फिफ्टी सेवन में एक रेलगाड़ी की लंबाई 150 मीटर है, वह 42 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है। रेलवे लाइन के नज़दीक खड़े व्यक्ति को गुजरने में कितना समय ले लेगी? एक व्यक्ति को गुजरने में, खंभे को गुजरने में वह अपनी लंबाई को पार करेगी। तो सत्तावन का सही आंसर हो जाएगा आपका डी, बारह सही छः बटे सात सेकंड। उसके बाद अट्ठावन अट्ठावन क्वेश्चन आता है, ए बी सी डी ये आकृतियाँ आपको दी गई है, एक जगह प्रश्न आकृति है, एक जगह उत्तर आकृति है, तो क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सी उत्तर आकृति आएगी? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, दिमाग को हिला देने वाले क्वेश्चन है। तो अट्ठावन क्वेश्चन का आंसर सही हो जाएगा बी, जो बी उत्तर आकृति में बी ऑप्शन है वो क्वेश्चन मार्क की जगह आएगा। उसके बाद क्वेश्चन आता है नाइन्टी वो सॉरी फिफ्टी नाइन, चालीस मीटर लंबे तीस मीटर चौड़े आयताकार मैदान के चारों ओर पॉइंट फाइव मीटर चौड़ा रास्ता है और साढ़े तीन रुपये प्रति वर्ग मीटर की रास्ते की दर घास लगवाने का खर्च क्या होगा? ऐसे क्वेश्चन एक जरूर आता है दोस्तों, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, तेरह सौ बारह रुपये पॉइंट पचास पैसे। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर साठ की बात करते हैं। एक दिए गए ग्राफ में विद्यालय के पाँच वर्षों का परीक्षा फल आपको दिया गया है, इसके उत्तर आधार पर आपको यहाँ पर उत्तर देना पड़ेगा। तो साठ का पहला है, वर्ष 2006 में फेल छात्रों की संख्या क्या थी? तो 60 का सही आंसर कैंसिल, जो कि मैंने पहले भी आपको बताया था, इसमें से चारों में कोई भी मैच नहीं कर रहा है, तो इसको आपको पेपर पे निकाल के देख लेना है, कोई प्रॉब्लम नहीं, बस छोड़ देना है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद है 61, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि आपको एक आकृति, चार पांच आकृतियां दी हुई हैं, तो ये कह रहा है कि कौन सी आकृति सबसे भिन्न है, तो इकसठ का सही आंसर हो जाएगा ए, जो ए ऑप्शन की है वो सबसे भिन्न है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद 62, प्रश्नवाचक चिन्हों को बदलने के लिए विकल्पों में से अंकों का चुनाव कीजिए। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर जो सीरीज बनी है इसमें नेक्स्ट कौन से अंक आएंगे वो आपको बताने हैं। 62 का सही आंसर हो जाएगा आपका डी, 9 और 11। उसके बाद 63, चार बटे आठ डिवाइडेशन, फिर आपका कॉस्ट है वन बाई टू माइनस जैसे कि संख्या आप लिख सकते हैं, इसको आपको सोल्व करना होगा बोडोमास का नियम लगा। तो 63 का जो सही आंसर हो जाएगा डी, इसका आंसर 2 आएगा। उसके बाद चौंसठवां जो क्वेश्चन है ये भी आपको छोड़ देना है क्योंकि इसका भी आंसर चारों के चारों ऑप्शन में से किसी में मैच नहीं खाएगा आपका। ठीक है, तो ये एग्जाम में कि आंसर की में भी लिखा हुआ था कि आपको एक कैंसिल है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपका 65, तीन अंकों की छोटी से छोटी संख्या निम्न में से क्या होगी जो 4, 8 और 16 से पूर्णतः विभाजित हो जाए। तो तीन अंकों की छोटी से छोटी संख्या बतानी होगी जो इनसे विभाजित हो जाए, 4, 8, 16। तो 65 का सही आंसर हो जाएगा बी, 112। वो तीन अंकों की छोटी से छोटी संख्या 112 है जो 4, 8, 16 से पूर्णतः विभाजित हो सकती है। उसके बाद आता है आपका, अब आता है 66 क्वेश्चन, 30 और 42 का लेसे क्या होगा। मोस्ट इंपोर्टेंट भी है लेकिन सिंपल भी है दोस्तों। 66 का ये आपको कैंसिल कर देना है। 66 क्वेश्चन आपको छोड़ देना है। लेसे पूछ रहा है वो, चारों ऑप्शन में से कोई में भी आपका आंसर मैच नहीं करेगा क्योंकि उसके सही आंसर 420 है। ठीक है, तो इसको छोड़ देना है। अब आता है आपका 67। ठीक है दोस्तों, पॉइंट चौबीस की सबसे छोटी भिन्न के रूप में किसे लिखेंगे। तो चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, सही आंसर इसका हो जाएगा 67 का आपका सी, छः बटे पच्चीस। ठीक है दोस्तों, अब आता है आपका 68 नंबर क्वेश्चन, दो की पावर पचास का दो गुना कितना होगा। दो की पावर पचास का दो गुना कितना होगा। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, 68 का सही आंसर हो जाएगा ए, दो की पावर इक्यावन। ठीक है, अब आता है आपका 69, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन ऐसा जरूर आता है तो इसको आपको अट्रैक्शन को पढ़ लें, थोड़ा सा बड़ा है तो मैं आपको क्वेश्चन पढ़कर बताता हूँ। यदि भोजन पर खर्च सात सौ पचास रुपये प्रति माह हो तो बच्चों की शिक्षा पर वह रुपये कितने होंगे। तो 69 का सही आंसर हो जाएगा बाईस सौ पचास रुपये। क्वेश्चन नंबर 70, 360 का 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 मतलब होता है गुना, 360 का 30% माइनस 280 का 10% माइनस 800 कितने के बराबर होता है। तो 70 का सही आंसर हो जाएगा सी, 10 के बराबर होता है। दिए गए अक्षर समूह कौन सा अर्थपूर्ण शब्द बन सकता है। आपको यहाँ पर ये पांच छह अक्षर दिए गए हैं, इनसे कोई सा एक अक्षर समूह अर्थपूर्ण बन सकता है, तो वह है आपका 71 का बी, ब्यूटी मतलब सुंदरता। ये तो सभी लड़के जानते होंगे, इसे तो मुझे बताने की जरूरत नहीं है। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 72, अहमद ने चौदह सौ चालीस रुपये पर पाँच परसेंट वार्षिक दर से सोलह सौ पचास रुपये चार परसेंट वार्षिक दर से उधार लिए, 3 वर्ष बाद कुल कितना ब्याज उसे देना पड़ेगा। 72 का सही आंसर हो जाएगा आपका ए, चार सौ चौदह रुपये उसे देना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री, यहाँ पर आपको पचास वर्ष से अधिक के लिए ये गोला दिया गया है, बीस वर्ष से कम आयु के लिए ये है, चालीस वर्ष से अधिक के लिए ये है। ठीक है, तो हमको ये तिहत्तरवें क्वेश्चन का आंसर बताना पड़ेगा। कुल आबादी वोट देने वाली वोट देने वाली आयु प्राप्त कर चुके, साठ वर्ष से कम और निर्धारित नहीं किया जा सकता। तो इसका सही आंसर क्या होगा? संयुक्त छायांकित रेखा किस आयु वर्ग को प्रदर्शित करती है? छायांकित, तो तिहत्तर का सही आंसर हो जाएगा डी, निर्धारित नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसमें आप निर्धारित नहीं कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चौहत्तर का क्वेश्चन नंबर हो जाएगा आपका पैंतालीस किलोमीटर घंटे की रफ्तार से मीटर पर सेकंड में बदलना होगा। इसका मैं एक छोटा सा सिंपल तरीका आपको दोस्तों बताता हूँ। मान लो अगर आपको घंटे पर हावर्स में दिया हुआ है, यानी कि घंटे पर हावर्स को आपको मीटर प्रति सेकंड में बदलना है, यानी कि बड़े से छोटे में ले जाना है, तो छोटा ऊपर बड़ा नीचे, मतलब पाँच बटे अठारह। और आपको मीटर पर सेकंड से घंटे में बदलना है, यानी कि छोटे से बड़े में बदलना है, तो अठारह बटे पाँच, बड़ा ऊपर छोटा नीचे। ये सिंपल तरीका है, कभी-कभी दोस्त आप लोग भूल जाते हो, तो इसे याद रखना है, लिख लेना एक कॉपी पे। क्वेश्चन नंबर आता है आपका चौहत्तर का, मैं आपको आंसर बता दूँ तो चौहत्तर का आंसर हो जाएगा आपका ए, साढ़े बारह मीटर पर सेकंड। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पिचहत्तर, आठ आदमी किसी काम को दस दिन में करते हैं, काम शुरू होने के एक दिन बाद चार दिन बाद आदमी काम छोड़कर चला जाता है, शेष बचे आदमी उस दिन को कितने पूरा करेंगे? तो पिचहत्तर का सही आंसर हो जाएगा आपका बी, चौदह दिन में करेंगे। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपको नोट कर लेना है। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, एक कक्षा के बीस छात्रों का औसतन वजन इक्कीस किलोग्राम है, उसमें अध्यापक का वजन भी शामिल कर लिया जाता है, तो औसतन वजन एक किलोग्राम अधिक हो जाता है, तो अध्यापक का वजन कितना था? तो छिहत्तर का सही क्वेश्चन हो जाएगा बयालीस सी। चूंकि 21 किलोग्राम 20 छात्रों का था, इस टीचर को शामिल कर लिया गया और औसतन एक किलोग्राम बढ़ा, तो इक्कीस दूनी बयालीस आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन सेवन, यदि किसी संख्या का घन किया जाए तो किसी संख्या में कौन सा इकाई के स्थान पर बना रहेगा? सतहत्तर का सही आंसर आपका हो जाएगा सी, नौ से जीरो से नौ तक कोई भी बना रहेगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद अठहत्तर, चीनी का भाव चालीस परसेंट बढ़ जाने से कोई परिवार चीनी का उपयोग कितने परसेंट कम कर दे ताकि परिवार का खर्च न बढ़े? अठहत्तरवां क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बी, अट्ठाईस सही चार बटे सात। सेवन नाइन सेवन नाइन, राम और श्याम दोनों मिलकर किसी काम को आठ दिन में करते हैं, परंतु राम अकेले चौदह दिन में करता है। मोस्ट सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, सेवन नाइन का सही आंसर हो जाएगा सी, अट्ठारह सही दो बटे तीन में। क्वेश्चन नंबर अस्सी, राम और मोहन की आयु आठ अनुपात तीन का अनुपात है, यदि आयु का अंतर एक हज़ार रुपये हो तो राम की आयु कितनी होगी? तो अस्सी का सही आंसर आपका बी हो जाएगा एक सौ सोलह। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि video थोड़ा सा भी आपके काम का जरूर होगा, आपको अच्छा लगा होगा। प्रीवियस पेपर में आपके क्वेश्चन कैसे हैं वो आप मैं आपको बता चुका हूँ। इसका नेक्स्ट पार्ट और आएगा, अस्सी क्वेश्चन और रह गए हैं, मैं नेक्स्ट video में जरूर लाऊंगा। प्लीज़ मुझे कैसे बताएं कमेंट में कि आपको video कैसा लगा, और प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों, welcome.